हाय दोस्तों, नमस्कार। हम लोग जा रहे हैं Delhi के खाटू श्याम मंदिर दर्शन करने। ये हम है और हमारे साथ में हमारी दीदी, इनका भी चैनल है वंदना सुल्तानपुरी है, आप लोग देखिए।
बोलो। नमस्कार दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं खाटू श्याम मंदिर घूमने।
और बाबू को लेकर उनके डैडी आगे जा रहे हैं और अम्मू भी है। तो अभी हम लोग घर से निकल चुके हैं और उसके बाद जहाँ पर ऑटो मिलेगा वहाँ तक पैदल जाना पड़ेगा, उसके बाद ऑटो से जाएंगे। तो हम चलते हैं मंदिर पे, उसके बाद आप लोगों को भी दर्शन कराएंगे और हम भी करेंगे। तो दोस्तों खाटू श्याम मंदिर पर हम जा रहे हैं और हमारी ननद जी और हस्बैंड जी और बाबू बाबू बहुत खुश है क्योंकि इसे घूमने को मिल रहा है और घर पर बहुत रोता है, लेकिन यहाँ भी बहुत खुश है, गाड़ी वाली देखने को मिल रही है।
कहाँ खोज रहे हैं? वो देखो वहाँ
तो चलिए हम मंदिर पर चलते हैं।
पीछे कर दो।
वैसे लगभग हम पहुंच चुके हैं ऑटो तक, अब यहाँ से ऑटो पकड़ेंगे, उसके बाद मंदिर जाएंगे। ये दीदी है, दीदी का भी चैनल है वंदना सुल्तानपुरी है, उस चैनल को भी आप लोग सपोर्ट करिए।
नमस्कार दोस्तों।
ये देखिए। तो चलिए दर्शन करने चलते हैं। सभी लोग आ जा रहे हैं, वैसे भीड़ भी काफ़ी है। हम लोग Delhi में घूमने आए हैं दस बारह दिन के लिए, घूमकर उसके बाद वापस से फिर घर चले जाएंगे। फिर जब आएंगे तब फिर आपको दिखाएंगे। ये देखिए मिल गया ये ऑटो, यानी कि बैटरी वाला रिक्शा। अब इस पर हम लोग बैठकर खाटू श्याम पहुंचेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, बाबू अभी थोड़ी देर पहले रो रहा था, लेकिन अभी ऑटो में बैठकर चारों तरफ झांक रहा है और खुश भी है काफी। अभी जब वहाँ मंदिर पर पहुंचेगा तो बहुत ज्यादा खुश हो जाएगा।
मामी मैं कहा था ना इधर ही वाला रास्ता है।
ये देखिए। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं हम लोग खाटू श्याम मंदिर के गेट पर पहुंच चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एक बड़ा सा ये बोर्ड लगा हुआ है, खाटू श्याम दिल्ली धाम। तो इस मंदिर पर दर्शन करने लोग आते हैं। वैसे तो इसका मेन मंदिर है राजस्थान में, लेकिन एक मंदिर यहाँ पर भी बनाया गया है जो कि Delhi में है। ये देखिए हम लोग पहुँच चुके हैं। अब हम तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहीं पर चप्पल जूता जमा हो जाता है गेट के बाहर ही। अब हम लोग चलेंगे अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पर टोटी है, वहाँ पर हाथ पैर धुला जाएगा, उसके बाद जाएंगे। यहाँ पर देखिए ऐसे गोल गोल घूमते हुए तब अंदर जाना होगा। ये देखिए कितने सुंदर सुंदर यहाँ पर फूल लगे हुए हैं। ये एक छोटा सा वैसे बना हुआ है गुंबद टाइप का।
यहाँ बहुत बड़ा सा पार्क है और मंदिर भी है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं ये प्रवेश द्वार है और यहाँ पर भी कुछ है। यहाँ पर चंदन लगाया जा रहा है कुछ पैसे डालकर, और ये है चरण पादुका।
चला चला।
ये देखो नया बना है। यहाँ पर भी सब लोग पैर छूते हुए फिर आगे निकल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी अच्छी ये बन करके तैयार हुई है भगवान की मूर्ति और घंटी लगाई गई है। ये देखिए दोस्तों, नीचे ये घास वाला जो डोर मैट आता है वो बिछाया गया है। और ये देखिए अब यहाँ से अंदर की तरफ प्रवेश करते हुए चले जाएंगे हम लोग। उसके बाद अब यहाँ से सीढ़ी है, सीढ़ी पर चढ़ना होगा, उसके बाद हम मंदिर में पहुँचेंगे। तो अभी हम भी पहली बार आए हैं। यहाँ पर बहुत सारी दुकान भी है और ये आप देख सकते हैं। यहीं से प्रसाद भी लेना होगा चढ़ाने के लिए। दोस्तों ये है प्रसाद के लिए दुकान, बहुत सारी दुकानें हैं, तो हम यहाँ से प्रसाद ले रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने दो डलरी प्रसाद ले लिया है। एक हम बाबू और हस्बैंड चढ़ाएंगे और एक दीदी और अम्मू चढ़ाएगा। यहाँ पर देखिए बोरे बोरे में भर करके माला फूल रखा गया और झंडा वगैरह। और यहाँ पर Khatu Shyam की फोटो भी है, बहुत अच्छी अच्छी है देखिए। तो यहाँ पर बहुत सारे सब कुछ सामान मिलते हैं, जैसे लड्डू गोपाल के लिए भी कपड़ा लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, और Khatu Shyam का भी है। <laughs> ये देखो बाबू जो एक घूम रहा है जल्दी से चलने के लिए, बहुत उतावला हो रहा है। ये सोच रहा है जल्दी से फूल पकड़े और छींट दे पूरा। ये देखिए, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी भीड़ हो गई है।
ये कैंटीन एरिया
ये कैंटीन एरिया है, यहाँ पर सब लोग जो कुछ खाना चाहें खा पी सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर अभी काम चल रहा है। यहाँ पर देखिए बाजा भी बज रहा है और यहाँ से शुरू हो गया है प्रवेश करना। यहाँ से घंटी लगी है।
यहाँ पर लोग झंडा पहना पहना कर रखे हुए हैं और यहाँ पर नारियल चुनरी इतना सारा बांधा हुआ है। ये है स्वास्तिक,
चलो स्वास्तिक बनाइए।
यहाँ पर स्वास्तिक बनाया जाता है। तो चलिए हम लोग भी एक बनाते हैं।
हाँ हाँ
इस पर लिखा है ओम श्री खाटू श्याम देवाय नमः। यहाँ पर देखिए ये हमने बना दिया। यहाँ पर सभी लोग स्वास्तिक बना रहे हैं, हम लोगों ने भी बना लिया है। और यहाँ पर कुछ चढ़ावा भी चढ़ाया जाता है। ये देखिए दोस्तों, अम्मू जा रहा है उसमें चढ़ावा चढ़ाने के लिए। यहाँ पर पुजारी बाबा भी हैं एक, ये देखिए बच्चा जैसे। अब चलिए हम मंदिर में चलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मंदिर का भव्य नज़ारा। यहाँ पर स्वास्तिक हमने बनाया। अब हम प्रवेश कर रहे हैं अंदर के साइड में और यहाँ पर झंडा वगैरह लगा हुआ है। और यहाँ पर मंदिर के सामने ही दो उड़ते हुए घोड़े हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर लगता है। यहाँ मंदिर पर आप लोग भी एक बार जरूर दर्शन करने आए। ये देखिए मंदिर के अंदर का नज़ारा। ये देखिए श्याम बाबा के लिए गाड़ी भी बनी हुई है। यहाँ का पंखा आप लोग देख लीजिए कितना बड़ा पंखा है। अभी हम अंदर चलते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से दिखाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे कूलर भी रखे हुए हैं अंदर मंदिर के और यहाँ पर फूल वगैरह भी शो के लिए लगाया गया है। और ये जो पंखा लगा हुआ है ये बहुत तेजी से हवा देता है, बहुत ही दूर तक हवा लग रही है। तो पंखा हम आपको अंदर दिखाएंगे जब हम अंदर आएंगे। ये आप देख सकते हैं, थोड़ा दूर से मंदिर देख लीजिए। अभी हम लोग लाइन में खड़े हुए हैं, बहुत लंबी लाइन लगी है। यहाँ से अब चल रहे हैं मंदिर की तरफ। ये देखिए दोस्तों, बाबू लाइन में खड़ा नहीं होना चाह रहा है, ये बहुत रो रहा है। ये देखिए ये खड़ा नहीं होना चाह रहा है लाइन में। यहाँ पर ये देख सकते हैं यज्ञशाला है और मंदिर के थोड़ा करीब हम लोग पहुंच रहे हैं। ये देखिए अंदर की तरफ एक छोटा सा मंदिर है, तो यह है अखंड व्यासपीठ और अंदर बड़ा मंदिर है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ से मंदिर शुरू हो गया है, बहुत ही प्यारा मंदिर है। यहाँ पर देखिए गाय और गाय को चराने के लिए ग्वाला है और यहाँ पर मंदिर है। ये सबसे पहले गणेश भगवान की मंदिर है। ये देखिए आप लोग दर्शन कीजिए, हम लोग भी कर रहे हैं।
अभी आगे चलेंगे, वहाँ पर घोड़ा है। तो दोस्तों ये देखिए मेन मंदिर में यही मूर्ति है। अभी शायद हो सकती है कि आपके पास हमारी आवाज़ न पहुंच पाए क्योंकि यहाँ पर गाने बज रहे हैं। ये देख लीजिए, दर्शन कर लीजिए। तो, तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं यहाँ पर परिक्रमा की जाती है एक बार, यानी वहाँ मंदिर से निकल करके ऐसे ऐसे होते हुए तब बाहर की साइड में निकला जाता है। ये है गुफा। गुफा में चप्पल नहीं पहनना है, वैसे मंदिर में चप्पल बाहर निकाल दिया जाता है। मोजा भी नहीं पहनना है और बेल्ट भी नहीं पहनना है।
ये बना कोई बना लिया नहीं हमें रोक टोक अच्छा ना।
ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर मंदिर में बहुत ही अच्छी सी मूर्ति लगाई गई है जो कि चांदी कलर में एकदम चमक रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है। तो चलिए हम लोग बाहर निकलते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ईंट रखा है। यदि आप घर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर एक बार वैसे बनाया जाता है ईंट का, उसके बाद आपका घर बन करके तैयार हो जाता है रियल में। यदि आपको रियल में घर बनवाना है तो यहाँ पर एक बार ज़रूर घर बनाइए।
हमारी सेल्फी वाली एक फोटो वाले आज।
<laughs> ये देखिए दोस्तों, बाबू Khatu Shyam का प्रसाद खा रहा है। इसे प्रसाद खाने में बहुत मजा आ रहा है। मंदिर के अंदर तो रो रहा था लेकिन अभी ठीक ठाक है, अभी नहीं रो रहा है। और यहाँ पर ये अच्छे अच्छे फूल लगे हुए हैं। ये सब रेडीमेड हैं, ओरिजिनल फूल नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं बीच में Khatu Shyam की मूर्ति है और आरी बगल फूल के और भारत माता यानी कि भारत का नक्शा बनाया गया है। ये देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पर भी दान पात्र तो हर जगह लगाया गया है। यहाँ पर सभी लोग फोटो खिंचवा रहे हैं। ये देखिए आप लोग नजदीक से देख लिए Khatu Shyam Delhi धाम भारत का नक्शा, बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शंकर भगवान का एक मूर्ति है, यहाँ पर भी लोग पूजा करते हैं। और यहाँ से अभी हम चल रहे हैं घूमने के लिए। वहाँ भी एक Khatu Shyam का मंदिर है छोटा सा, लेकिन मेन मंदिर तो अंदर ही था, आप लोगों को हमने दिखा दिया। अभी हम अंदर चल रहे हैं चौपाटी, श्याम चौपाटी। ये देखिए यहाँ पर एक ऊँट भी है, ये ऊँट असली है, ये देखिए।
यहाँ पर ये कुर्सियाँ भी रखी हुई हैं, यहाँ पर लोग बैठकर थोड़ी देर घूमते टहलते हैं, उसके बाद जाते हैं। यहाँ घूमने के लिए बहुत ही अच्छा स्थान है। यहाँ पर आप बहुत ही अच्छे तरीके से घूम सकते हैं। यदि आप घूमना चाहते हैं तो आप यहाँ Delhi में आ जाइए, उसके बाद घूम लीजिए। ये देखिए ये मंदिर है, यहाँ पर काफ़ी सारी मूर्तियाँ लगी हुई हैं। विष्णु भगवान, ब्रह्मा, शंकर भगवान, दुर्गे मैया, सभी देवी देवताओं की मंदिर है। और यहाँ पर पत्थर रखा गया है और पत्थर पर शेर गए खड़ा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों बहुत सारे मूर्तियाँ रखी गई हैं और नीचे घंटी लगी है और यहाँ पत्थर पर दो शेर खड़े हैं। उसके बाद अब चल रहे हैं वहाँ पर वो रखा गया है Khatu Shyam की एक मूर्ति बनाई गई है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से पत्थर की सीमेंट से बना करके कलर कर दी गई है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फोटो खींचने के लिए बहुत ही अच्छी जगह बनाई गई है। यहाँ पर लिखा गया है Khatu Shyam Delhi धाम छत्तीस घाट अठवां। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर Khatu Shyam Delhi Dham airport restaurant है। तो एयरपोर्ट रेस्टोरेंट देख सकते हैं, यहाँ पर एक एयरपोर्ट बनाया गया है, यानी कि एरोप्लेन छोटा सा, इसके अंदर रेस्टोरेंट भी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बाबू भूखा हो गया था तो इसलिए रोने लगा, तो हम लोग इसे दूध पिला रहे हैं, अब पिला के उसके बाद घूमेंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं Khatu Shyam में एक प्लेन भी रखा है जो कि असली है, लेकिन ये वैसे शो के लिए रखा है। यहाँ पर लोग खड़े होकर फोटो खिंचवाते हैं और एक ये भी मूर्ति बनी है, यहाँ पर भी लोग फोटो खिंचवाते हैं। और इसी तरीके का एक ट्रेन भी है, उसमें भी फोटो खिंचवाते हैं। और आगे जा कर के वहाँ पर रेस्टोरेंट है जहाँ पर खाना पीना खाया जाता है, यानी कि नाश्ता पानी किया जाता है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं हम लोग दर्शन करके वापस आ रहे हैं। ये ऊँट जा रहा है, ऊँट ओरिजिनल है क्योंकि Khatu Shyam की यही सवारी है। तो अभी हम लोग चल रहे हैं यहाँ शंकर भगवान का जो शिवलिंग है वहाँ पर थोड़ा दर्शन करेंगे। अगर आप ऊँट पर सफर करना चाहते हैं तो इस पर बैठ करके आप कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से।
ये दिखा है भैया।
तो ये देखिए दोस्तों यहाँ मंदिर के पास में एक नंदी बना है बड़ा वाला, तो उसके कान में सब लोग बोलते हैं जो भी मनोकामना होती है वो सारी पूरी होती है। और यहाँ पर एक छोटा सा भी है मूर्ति पूरे परिवार के साथ। तो यहाँ पर भी आप बोल सकते हैं यहाँ पर छोटे नंदी बाबा हैं इस तरीके से, ये देखिए।
चल, यहाँ नंदी के कान में जो भी मनोकामना होती है वो बोला जाता है, तो वो नंदी भगवान यानी कि भोलेनाथ जरूर पूरा करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर लाइन भी लगाना पड़ता है। यहाँ पर एक नाव भी है, यहाँ पर भी लोग बैठकर पूजा फोटो खिंचवाते हैं। और वहाँ पर गाड़ियाँ हैं, जैसे गाड़ियों पे बैठकर बच्चों को घुमाया जाता है और साथ में हाथी भी है।
यह देखा, ये वो केवाइन वाला बन गया है।
<laughs> ये देखिए, हम यहाँ पर बैठ गए नाव पे के वो केवट बन करके। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पत्थर रखा हुआ है और समुद्र मंथन का ये बहुत ही अच्छा सा चित्र बनाया गया है, मूर्ति वगैरह ये आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए। और वहाँ पर पानी पीना है, पानी पीने के लिए लगाया गया है। वहाँ पर पानी पीना हो या प्यास लगी हो तो यहाँ पर पी सकते हैं।
बस बस बस, डर लग रहा है हमको।
तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं यहाँ पर दुकानें लगी हैं, गोलगप्पे, पाव भाजी और बाकी सभी चीजें का दुकान लगा है। और इधर साइड में रेस्टोरेंट है छोटा सा, यहाँ पर सभी लोग बैठकर नाश्ता पानी करते हैं और वैसे भी बैठते हैं, घूमते टहलते हैं। और वहाँ सामने पर थोड़ा थोड़ा दिख रहा है जो कृष्ण भगवान ने गोवर्धन पर्वत उंगली पे उठाया था, वो पर्वत बना है। तो चलिए हम वहाँ पर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर ढेर सारी गायें हैं, गायों के लिए बहुत ही अच्छी व्यवस्था की गई है। यहाँ पर घंटी लगी है और पत्थर भी रखा गया है और गाय की सेवा की जाती है। यहाँ पर लिखा है अपनी मनोकामना नंदी जी के कान में कहें। और यहाँ पर राधे कृष्ण की एक छोटी सी मूर्ति भी रखी गई है, ये देखिए, जो कि पीतल की बनाई गई है। और गायों के लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे से साफ सफाई की जाती है और उनके लिए गर्मी में कूलर वगैरह भी लगाया जाता है। यहाँ पर गौ चारा के लिए दान दिया जाता है, उसके बाद चारा डाला जाता है गाय के लिए। चारा के लिए पैसा जमा करने पर यहाँ पर एक कार्ड मिलता है इस टाइप का। अब यहाँ से आपको चारा देंगे, उसके बाद वहाँ गाय में किसी भी गाय को आप डाल सकते हैं। भैया चारा
देना भैया चारों दिन।
बस यही एक टोकरी भर कर चारा देंगे। चारे में ये चरी बाल करके रखे हैं, यही डालना होता है। ये देखिए हम लोग जा रहे हैं, गाय को चारा देंगे, उसके बाद आपको पूरा नज़ारा दिखाएंगे। डाल दे दो में। बहुत बड़े बड़े कूलर रखे गए हैं, अभी ये लगाया नहीं गया है, लेकिन अब गर्मी आ गई है तो लगाया जाएगा। ये देखिए गाय को चारा डाल दिया जाता है, गाय बहुत खुश आ जाती है और खुश होकर खाती हैं। और यहाँ पर पंखे वगैरह भी, लाइट, सारी व्यवस्था बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है। केवल अभी कूलर नहीं लगाया गया है, बहुत ही जल्द कूलर लगाया जाएगा क्योंकि गर्मी शायद शुरू भी हो गई है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो इसलिए कूलर लगाना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर साफ सफाई की बहुत ही अच्छे से ध्यान रखा जाता है, पंखा वगैरह सारी व्यवस्था है। अब हम गोवर्धन पर्वत को आपको दिखाएंगे। तो यहाँ गाय के पास से निकलते हैं, उसके बाद गोवर्धन पर्वत दिखाते हैं। यहाँ पर घंटी लगाई गई है जो सब लोग बहुत ही अच्छे से बजा रहे हैं, बहुत ही मजा आ रहा है। घंटी की आवाज शायद आप लोगों को भी सुनाई दे। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये गोवर्धन पर्वत बनाया गया है, यहाँ पर पत्थर वगैरह रखा गया है। और यहाँ जो वहाँ वृंदावन के वासी थे, जब गोवर्धन पर्वत भगवान ने उठाया था तो सभी लोग खड़े थे। तो ये देखिए सभी गांववासी खड़े करके बनाए गए हैं पत्थर से। और भगवान कृष्ण जो है उंगली पर पत्थर को उठाए, भगवान कृष्ण उंगली के भगवान भगवान कृष्ण उंगली पर ये गोवर्धन पर्वत उठाए हैं। ये देखिए जैसे वहाँ पर बारिश हो रही थी तो ऐसे बनाया गया है, ऊपर से पानी गिर रहा है, यानी कि जैसे बारिश हो रही है। और बतख भी बनाया गया है, गाय भी है, यानी कि सभी लोग यहाँ पर जीव जंतु हैं।
फोटो खींच।
तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर ऋषि मुनि बैठे हैं। ये Khatu Shyam का मेन मंदिर है जो कि वीडियो में पहले हम नहीं दिखा पाए थे जब दर्शन करने आए थे, लेकिन अभी हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाएंगे। ये देखिए ये देखिए दोस्तों, बड़ा वाला पंखा जो इसमें लगा हुआ है, ये बहुत ही तेजी से हवा दे रहा है। बहुत ही ठंडी हवा चल रही है यहाँ पर, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो आज का ब्लॉग हम इसी पे एंड करते हैं। फिर से हम आपको मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ। अभी हम और घूमेंगे, आप सभी को भी घुमाएंगे। तो दोस्तों, इस तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care. हम जहां जहां घूमेंगे आप सभी लोगों को भी घुमाएंगे। धन्यवाद।
देखा देखा का करत है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर खाया पिया जाता है, यानी कि नाश्ता पानी किया जाता है। हम लोग भी नाश्ता पानी कर चुके हैं, काफ़ी रात भी हो गई है। अब हम लोग घर के लिए निकल रहे हैं। तो खाटू श्याम का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।